Hi friends, welcome to my channel Stock Rider. So friends, stock analysis video में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे IFB इंडस्ट्रीज लिमिटेड इस स्टॉक के बारे में। 52 वीक का हाई है इसका 1502, 52 वीक का लो है 411। क्वांटिटी ट्रेड हुई थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 20,555, डिलीवरी क्वांटिटी 10,592, परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 51.53। इस कंपनी ने अपने Q1 के रिजल्ट अभी कुछ दिन पहले पोस्ट किए थे, 10 अगस्त की ये न्यूज है। IFB industries consolidated June 2021 net sales at 572.04 crore. तो ये न्यूज आप मनी कंट्रोल डॉट कॉम की वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हैं। कंपनी के बारे में बात करेंगे, I F B industries dot com ये इस कंपनी की वेबसाइट है। आप इस कंपनी के बारे में वेबसाइट पे जाके पढ़ सकते हैं, इनकी सर्विसेज क्या है, इनके प्रोडक्ट्स क्या हैं। स्टॉक के बारे में बात करेंगे, मार्केट कैप है 3680 करोड़ की, डेट है दो सौ उन्यासी करोड़ का, pledge percentage zero. Share holding pattern की बात करेंगे, प्रमोटर्स की 74.96 से 74.96 कांस्टेंट है। एफआईआई की 8.0 से 7.74 थोड़ी सी कम हुई है। डीआईआईज की 2.09 से 1.99 इनकी भी कम हुई है। पब्लिक की 14.95 से 15.30 यानी रिटेलर की बढ़ी है। ये है इस स्टॉक का वनडे का चार्ट, जिसमें आरएसआई 33 चल रही है, यानी कि ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है। अगर हम हिस्ट्री की बात करें, जनवरी 2018 में ये स्टॉक 1500 के आसपास में ट्रेड कर रहा था। उसके बाद से वापस जब ये 1500 गया है फरवरी 2021 में, तो सेम डबल टॉप बनाया इसने और फिर से अब ये स्टॉक नीचे 900 के आसपास सपोर्ट लिया। उसके बाद में ये ऊपर गया है 1200 के आसपास में, फिर से अभी 900 के आसपास। तो यहाँ पे भी इसने एक डबल टॉप फॉर्म कर दिया है और अब ये नीचे सेम सपोर्ट पे है। वीकली चार्ट में अगर आप देख रहे होगे सेम एम पैटर्न बनाने की कोशिश कर रहा है। आरएसआई इसकी 39.6 है। अभी इसी स्टॉक में क्या करना चाहिए, जो लोग अभी ऊपर के लेवल पे इस स्टॉक को लेके बैठे हुए हैं वो अभी इसमें एक्यूमुलेट ना करें, अभी एवरेज ना करें, क्योंकि यहाँ पे दो प्रोबेबिलिटीज़ हैं, या तो ये नीचे जाएगा या ये ऊपर जाएगा। क्योंकि अगर इसने ये 900 का सपोर्ट तोड़ा तो ये स्टॉक 800, 750 या 700, इन तीन लेवल्स को आपको ध्यान रखना होगा। लेकिन जो लोग अभी इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग देख रहे हैं उनको अभी वेट एंड वॉच करना चाहिए, क्योंकि मंडे को ये ऊपर भी जा सकता है, ये नीचे भी जा सकता है। तो नीचे के लेवल मैंने बता दिए हैं, ऊपर के लेवल अगर ये ऊपर जाता है, कोई ग्रीन कैंडल फॉर्म करता है मंडे को, ट्यूसडे को वो लोग एंट्री ले सकते हैं। मंडे का जो हाई होगा उसके बाद में उस लेवल पे बाय करके आप इस स्टॉक को होल्ड करके रख सकते हैं। स्टॉक बहुत अच्छा है, 1500 के आसपास का स्टॉक आपको 900 के आसपास मिल रहा है। स्ट्रेटजी फिर से बोल रहा हूँ सेम है, थ्री टू फाइव परसेंट, जहाँ दिखेगा वहाँ एग्जिट कर जाऊँगा। सो फ्रेंड्स, ये थी मेरी इस स्टॉक की बेस्ट एनालिसिस। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी नहीं लगी हो डेफिनेटली डिसलाइक कीजिए। आपके डिसलाइक्स मुझे मोटिवेट करते रहेंगे और मैं अपनी एनालिसिस में प्रोफिशिएंसी लाता रहूँगा। So thank you friends, thanks a lot, bye bye for now.